Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? तो आज मैं यहाँ पे लुक क्रिएट करने वाली हूँ। अभी समर्स स्टार्ट हो गई हैं तो समर्स में बहुत ही ज़्यादा लाइट और न्यूड makeup look करना पसंद करते हैं। और उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ यूज़ करूँगी ग्रीन टी टोनर, जो कि है एल्प्स गुडनेस का, काफ़ी अच्छा है, आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करता है, हाइड्रेट करता है आपके फेस को। उसके बाद गर्मी को देखते हुए मैं यहाँ पे मॉइस्चराइज़र जो यूज़ करूँगी, जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र यूज़ करूँगी, जो कि मैंने यूज़ किया है हनी का गुड वाइब्स जेल मॉइस्चराइज़र, जो कि आपके फेस पर काफ़ी अच्छे से पेनिट्रेट हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा बोलेंगे ऑयली नहीं बनाता और बहुत ही अच्छा लाइट वेट है। तो जितने भी आप ज़रूरी नहीं हनी का लीजिए, किसी भी ब्रांड का ले लीजिए, लेकिन जेल बेस्ड यूज़ कीजिए, जो कि काफ़ी लाइट वेट होते हैं और कम आपके फेस को ऑयली करते हैं। उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर कर रही हूँ लॉरियल फिट मी का लॉरियल रिवाइटलिफ्ट सीरम, जो कि हाइलोरोनिक एसिड का सीरम, 1.5% इसमें हाइलोरोनिक है और ये इस टाइम काफ़ी अच्छा है, आपके फेस को हाइड्रेट करता है, ग्लो प्रोवाइड करता है। मैं काफ़ी टाइम से इसको यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अच्छा सा फेस पे एक तरीके से निखर के आता है। पोर्स को मिनिमाइज़ करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ आई एम्स्टर्डम का प्राइमर, जो कि आपके पोर्स जितने भी ओपन पोर्स हैं हो जाते हैं उनको ब्लर इन करता है, आपके फेस का बेस बनता है एक तरीके से। आईज़ पे अप्लाई करेंगे, जैसे क्या है आगे हम जो आई मेकअप करेंगे वो अच्छे से हमारे आई को निखर के आए और काफ़ी अच्छे से उभर के आए, जिससे क्या है आपके फेस पे बहुत ही अच्छा लगे। और पोर्स को मिनिमाइज़ करने का मतलब पोर्स जो ओपन पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज़ करने के लिए। उसके बाद मेरी अंडर आइज़ पे जो हो रखा था, टैनिंग हो रखी थी ब्लैकिश टाइप का, तो मैं इसको हाइड करने के लिए ऑरेंज करेक्टर का यूज़ कर रही थी, जिससे क्या जो टैनिंग है और ब्लैकनेस है मेरी अराउंड आइज़ और लिप एरिया के वो कम हो जाए और ना दिखे। इसको हाइड करने के लिए मैंने कलर करेक्टर यूज़ किया है स्टे कोकी का, काफ़ी अच्छा है और फुल कवरेज बोलेंगे, काफ़ी इसका जो कंसिस्टेंसी है काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी है। और इसको अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी ब्रश से और उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर से आप इसको ब्लेंड कर सकते हैं। उसके बाद मैंने फिटमी का 220 जो है शेड यूज़ किया है फाउंडेशन के लिए। इसकी मैं दो पंप पे यूज़ करूँगी, अपने पूरे फेस पे अप्लाई करूँगी डॉट डॉट की फॉर्म में। काफ़ी अच्छा है ये और फुल कवरेज मैं एक तरीके से बोलूँगी दे देता है। और आपके फेस पे एब्जॉर्ब होने के बाद, पहले मैं मेकअप जब फाउंडेशन अप्लाई करते हैं तो एब्जॉर्ब नहीं होता, तो हमारे स्किन जो है फेस जो है बहुत वाइट वाइट लगता है, लेकिन जब एब्जॉर्ब हो जाता है तो हमारे स्किन में उसके बाद ये जो हमारा फेस का कलर होता है उसी कलर में आ जाता है। तो ऐसा ज़्यादा लाइट शेड को हमको यूज़ नहीं करना है अपने शेड से। और नेक पे जब भी हम चेक करें तो नेक पे चेक करते हैं कि हमारा जो फेस है नेक से कितना मैच कर रहा है, उसी शेड का हम फाउंडेशन हमेशा यूज़ करते हैं। तो इसको मैं डैप डैप करते हुए ब्यूटी ब्लेंडर से जो है ब्लेंड कर लूँगी अपने फेस के साथ साथ अपनी नेक एरिया को भी मैं कवर करूँगी।
उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया एन वाई वे का ये कंसीलर, इसका शेड नंबर मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँगी। और जितने भी प्रोडक्ट हैं मैं नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक देने की कोशिश करूँगी। आप नहीं तो मैं ऐप का लिंक दे दूँगी। Purplle से मैंने ये सारे प्रोडक्ट बाई किए हैं, इनका आप हॉल भी जाके चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे। तो अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे क्या है आपको सबसे पहले मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो कंसीलर की बात कर रहे थे, कंसीलर जो है हम अपनी आई लिड पे लगाएँगे, अंडर आइज़ पे लगाएँगे। कंसीलर हम लगाते हैं मेनली जिस एरिया को हम हाईलाइट करना चाहें चाहते हैं। हमारी नोज़ एरिया है उसको हाईलाइट करना है हमें, अंडर आइज़ हैं और फॉरहेड है जो क्या है एक निकल के और काफ़ी अच्छे से makeup look इस पर लगे। तो इन सबको हाईलाइट करने के लिए हम कंसीलर यूज़ करते हैं और उसको अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर से डैम डैम करते हुए ब्लेंड करेंगे, जिससे कि अच्छे से अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए हमारी स्किन में, कोई भी पैचीनेस ना रहे, क्रीज ना बने। इन सबको सेट करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्टिक कुकी का जो है ट्रांसलूसेंट पाउडर, जो कि आपके फेस पे काफ़ी अच्छा आ जाता है। आप चाहो तो यहाँ बनाना पाउडर भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैंने ये पाउडर यूज़ किया, ये काफ़ी अच्छा कवरेज दे देता है, काफ़ी जल्दी सेट हो जाता है। और मैं इसको ब्लेंडर से यूज़ कर रही हूँ, स्पंज से यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो ब्रश से यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इसको सेट करूँगी जिससे मेरी क्रीज लाइन ना पड़े और जब भी स्वेटिंग वगैरह हो तो मेरा फेस का जो मेकअप है वो काला ना पड़े। हम मेकअप कितना भी अच्छा कर लें, अगर मेकअप काला पड़ जाता है तो बहुत ज़्यादा बेकार लगता है। तो जब भी हम मेकअप करें याद रखें कि हम हमेशा सेटिंग पाउडर ज़रूर अप्लाई करें। उसके बाद मैं पे मैंने यहाँ यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का यहाँ पे four in one eyebrow palette, जिसमें से मैंने ब्लैक कलर लिया है और ग्रे कलर लिया है, जिससे क्या मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल करूँगी। मुझे ये काफ़ी अच्छा लगता है। नॉर्मल मैं यही यूज़ करती हूँ। मुझे जो बिगिनर्स फ्रेंडली हैं उस उनके लिए बताऊँ, आईब्रो फिलर काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा लुक आपको प्रोवाइड करता है। बजाय पेंसिल या स्पूली वाले जो आते हैं वो इतने अच्छे नहीं लगते मुझे। उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ब्यूटी ग्लेस्ड की पैलेट, इसमें से मैं क्या लूँगी, न्यूड कलर लूँगी, स्किन कलर और हल्का सा पीच कलर को मिक्स करके मैं अपनी आउटर क्रीज क्रिएट करूँगी, जिससे क्या है एक बहुत ही ज़्यादा बोलेंगे आइज़ का कलर निकल के आए। उसके बाद मैं आइज़ को डेप्थ देने के लिए हल्का सा डाउन कलर लूँगी, यानी जो मैंने ऊपर कलर यूज़ किया है उससे थोड़ा सा डार्क कलर लूँगी, जिससे क्या है ट्रांजिशन कलर मिल जाए और मेरी क्रीज लाइन क्रिएट हो। उसके बाद मैं सी ग्रीन कलर लूँगी एक ब्लेंडिंग ब्रश में, और ये पाउडर वाला है, पाउडर आई शेडो है।
और उसके बाद मैं शिमर यूज़ करूँगी इसी में से तो इसको मैंने अच्छे से अब अपने फिंग उसमें लिया है ब्रश में और इसको मैं अच्छे से अपनी आईज़ पे लगा लूँगी और काफ़ी अच्छा है और मैं बताऊँ कि आपकी आई शेडो पे भी लग जाता है काफ़ी अच्छे से। उसके बाद हल्का सा स्मोकी लुक देने के लिए मैंने अपने आइज़ को आउटर कॉर्नर पे डार्क मरून कलर यूज़ किया है, इसी का शेड है। आ, ये पैलेट है ब्यूटी ग्लेज्ड की मार्वेलस पैलेट, इसको मैंने अमेज़न से बाई किया है। अमेज़न का मेरा हॉल आने वाला है तो आप जाके वो हॉल भी चेक कर सकते हो। उस हॉल में मैं सारी लिंक्स प्रोवाइड कर दूँगी और और तो जाके वहाँ से आप चेक करके बाई कर सकते हो। उसके बाद मैंने इनर साइड पे, इनर वी पे मैंने क्या किया है, डार्क शिमर कलर लिया है, डार्क शी शिमर कलर, जिससे क्या मेरी आइज़ का makeup look बहुत अच्छा निकल के आया है, न्यूड सा लगे। बोलते समर में कुछ अलग हटके होना चाहिए। विंटर्स में तो हम कैसा भी मेकअप कर लेते हैं, लेकिन जो समर्स के लिए होता है काफ़ी लाइट होना चाहिए और न्यूड होना चाहिए और हम लाइट कलर के कपड़े भी पहनते हैं। तो मैंने monsoon की शुरुआत हो चुकी है तो इस वजह से यहाँ पे मैंने rainbow कलर की साड़ी के साथ ये वाला makeup look क्रिएट किया है। ये साड़ी मैंने बाई की है फ्लिपकार्ट से। फ्लिपकार्ट का भी हॉल आने वाला है, तो इसके लिए आपको करना पड़ेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी दबाना पड़ेगा, जिससे क्या है नोटिफिकेशन पहले मिलेगा। आ, उसके बाद मैं यहाँ पे मेकअप पे आ जाती हूँ। अब मैं आइज़ कंप्लीट करूँगी। आइज़ के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है स्टे कुकी का जेल आईलाइनर, काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग स्टे करता है और मैं इसको काफ़ी अप्लाई भी कर चुकी हूँ और काफ़ी थोड़ा सा अमाउंट आपको लेना पड़ता है और तुरंत ड्राई हो जाता है, मतलब कि आपको ये सुखाना नहीं पड़ेगा। काफ़ी सारे आईलाइनर्स होते हैं बहुत देर में सूखते हैं, ये जेल बेस जितने भी होते हैं बहुत जल्दी सूख जाते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है लॉरियल का ही इन मस्कारा। मस्कारा लेने से पहले मैं क्या किया है, इनर बॉर्डर लाइन पे मैंने inner inner lower lash line पे मैंने क्या किया है, इसको ग्रीन कलर को हल्के से किया है, जिससे कि मुझे ज़्यादा डार्क कलर नहीं चाहिए था, इस वजह से मैंने हल्का ग्रीन कलर ही यूज़ किया है लोअर लैश लाइन को हाईलाइट करने के लिए। इसको मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी और अप्लाई डार्क ग्रीन कलर के साथ साथ मैंने यूज़ किया है मरून कलर, जिससे कि हल्का कलर निकल के आए। उसके बाद मैंने लिया है हाइपर कर्ल मस्कारा, जो कि है लॉरियल का, अगेन वाटरप्रूफ है, वॉल्यूम देता है आपकी लैशेस को काफ़ी अच्छा। मैं फॉल्सीज बहुत कम यूज़ करती हूँ क्योंकि मुझे मस्कारा मैं दो दो या तीन कोट्स अप्लाई करती हूँ तो मेरी आई लैशेज़ जो है वो काफ़ी वॉल्यूम वॉल्यूमाइज लगती हैं और काफ़ी अच्छा लुक निकल के आता है। बिना फॉल्सीज के मेरी आई आई लैशेज़ काफ़ी अच्छी लगती है, एक्सटेंडेड लगती हैं, तो आई लैशेज़ की मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। ये हैक है, आप सब ट्राई करके देख सकते हैं अगर आप फॉल्स लैशेज़ नहीं यूज़ करना चाहते। उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का वाइट कलर का कोल काजल, जो कि आपकी आइज़ को थोड़ा बिगर बनाए। आपकी ब्लैक कलर का काजल तो हम नॉर्मल यूज़ करते हैं, ब्लैक कलर का काजल में आप क्या है आपकी आइज़ थोड़ी छोटी लगती हैं। अगर आप वाइट काजल यूज़ करोगे तो आपकी आइज़ को थोड़ा बड़ा सा लुक देंगी।
तो इस टाइप के काफ़ी सारे हैक्स हैं तो आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे Purplle की लुमिनस ग्लेज्ड पैलेट ली है, जिसमें से मैंने ब्रोंजर शेड लिया है। मैं अपने फेस को जो है लिफ्ट अप करूँगी और काफ़ी अच्छे से हल्का सा लिफ्ट दूँगी, ज़्यादा लिफ्ट नहीं दूँगी, क्योंकि जो नेचुरल लुक होता है हल्का हल्का मेकअप करने में ही आता है। ज़्यादा मेकअप करने के बाद वो ज़्यादा ऑड लगता है। कॉन्टोर आप अगर ज़्यादा कॉन्टोर, अच्छा कॉन्टोर अपना करना चाहते हो तो आप क्रीम कॉन्टोर यूज़ कीजिए, जो कि काफ़ी मैं करती भी हूँ अपनी वीडियोज़ में, उसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक भी निकल के आता है। तो इसलिए मैंने इस बार पाउडर ब्रोंज़र यूज़ किया है, कॉन्टूर यूज़ नहीं किया है। तो मैंने नोज़ को भी हल्का सा कॉन्टूर किया है यहाँ पे ब्रोंज़र की हेल्प से और फेस को भी। उसके बाद मैं यहाँ से ब्लश यूज़ करूँगी, जो शेड है रूज़ ब्लश, इस पैलेट का भी मैंने रिव्यू शेयर किया है अपने चैनल पे, जाके आप चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है रिव्यूज़ के नाम से, आप जाके वहाँ पे चेक कर दी। जितने भी मैं रिव्यूज़ शेयर कर रही हूँ सारे चैनल्स पे अपने प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी, उसमें जाके आप चेक कर सकते हो। और इसका ब्लश काफ़ी अच्छा है। ब्लश को मैंने सर्कुलर मोशन में लगाते हुए काफ़ी अच्छे से आ, अपने फेस पे अप्लाई किया है, तो काफ़ी अच्छे से नेचुरल लुक निकल के आया है। पिंक कोरल टोन में इसका ब्लश है, शेड नम शेड इसका है रूज ब्लश करके। उसके बाद एक फ्लैट ब्रश में मैंने लिया है आई शेडो, सॉरी हाईलाइटर, जो कि है गोल्डन शिमर कलर में, और मैं अपनी चिन एरिया को और अपनी नोज़ को हाईलाइट करूँगी, अपने लिप्स की पर हाईलाइट करूँगी, आईब्रो बोन को हाईलाइट करूँगी। तो एक हाइलाइटर या फिर शिमर आई शेडो आपके हाइलाइटर के काम में आ जाता है। तो ये हाइलाइटर भी काफ़ी अच्छा है, एकदम नेचुरल लुक देता है। उसके बाद ये है हुडा ब्यूटी की शेड नंबर मुझे याद नहीं है, बट ये हुडा ब्यूटी की सेट ऑफ फिफ्टीन का मैंने इसको बाई किया था। इसको भी मैं अमेज़न हॉल शेयर करूँगी, उसमें इसकी स्वेचेस मैं दिखाऊँगी, इसका भी रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। तो उसके बाद मैंने यूज़ किया है एन वाई बे का ड्यूई सेट सेटिंग स्प्रे। तो ये झुमका पहनूंगी और उसके बाद फाइनल है ये वाला मेरा makeup look. कलरफुल आप चूड़ियाँ पहन सकते हो। यहाँ पे मैंने शिमर की चूड़ियाँ ली, काफ़ी अभी इस टाइप की साड़ीज़ के साथ जो है मैट कलर की जो है चूड़ियाँ चल रही हैं। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। कैसा लगा बताना ज़रूर कमेंट करके। अगर आपको वीडियो पसंद है प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा इसी टाइप की makeup, hair care, skin care की वीडियोज़ के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, take care.